Hello everyone, welcome to Abhipedia powered by Abhimanyu IAS. And in the CSAT class today we will discuss distance and direction. Distance and direction important topic है। डिस्टेंस एंड डायरेक्शन के अंदर से क्वेश्चन CSAT के अंदर आता है, ठीक है। तो आज डिस्टेंस एंड डायरेक्शन पे हम कंसेप्ट भी करेंगे और साथ-साथ क्वेश्चंस करेंगे। हम डिस्टेंस एंड डायरेक्शन के कैसे क्वेश्चन सोल्व करते हैं। तो आज की क्लास इंपॉर्टेंट है। क्लास के बाद में आपको डिस्टेंस एंड डायरेक्शन पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं रहेगी। I think सारे आपके कंसेप्ट क्लियर हो जाने चाहिए अकॉर्डिंग टू मी। तो सभी ने ध्यान से एक एक पॉइंट को समझते हुए चलना है, ओके। तो अगर हम बात करते हैं डिस्टेंस एंड डायरेक्शन के अंदर, तो मेन आपके पास में फोर डायरेक्शंस हैं, सभी को पता है, हाँ जी, फोर डायरेक्शंस है। This is east, west, north and south, ठीक है। अब इन्हीं फोर से हमारे पास में फोर डायरेक्शंस और बनती हैं। ये क्या आ गया आपके पास? North east, south east, okay, और ये अपने पास में आ गया आपके पास में south west, okay, and north west. Clear? तो ये अपने पास में डायरेक्शन है, कुछ नहीं है। देखो इन दोनों के मिड का ये आ गया, इन दोनों को इकट्ठा किया ये आ गया, इन दोनों से ये बनी और इन दोनों से ये बनी। क्लियर? अब इन डायरेक्शन के अंदर अब एक तो ये पॉइंट हो गया, मुझे डायरेक्शंस का पता होना चाहिए। दूसरा जो पॉइंट हमें पता होना चाहिए वो ये है कि जब भी डिस्टेंस डायरेक्शन पे बेस्ड क्वेश्चन आते हैं तो उसके अंदर होता है एक पर्सन लेफ्ट में मुड़ गया, राइट में मुड़ गया, इधर चला, नॉर्थ में चला गया, ठीक है जी। इस तरह से अपने पास क्वेश्चन आते हैं। तो ध्यान रखना है कि जब भी हमारे पास में क्वेश्चन इस तरह से आ रहा है तो क्या ध्यान रखोगे, अगर एक पर्सन नॉर्थ में चल रहा है, नॉर्थ फेसिंग है, क्या है, नॉर्थ फेसिंग है। जब नॉर्थ फेसिंग है तो अगर वो कहता है कि ईस्ट के अंदर जाना है, फेस किधर है, नॉर्थ की तरफ, ठीक है। ईस्ट और west, east west north south अगर आपके पास गिवन है फिर तो जो भी डायरेक्शन गिवन है उस डायरेक्शन के अंदर हम मूव कर लेंगे। बट अगर लेफ्ट राइट गिवन है तो आपको लेफ्ट राइट का पता होना चाहिए। क्या है कि अगर हम बात करते हैं नॉर्थ की, अगर मेरा फेस नॉर्थ की तरफ है तो उस टाइम पे जो मेरा राइट है वही राइट रहेगा, जो मेरा लेफ्ट है वही लेफ्ट रहेगा। डन। बट अगर हम बात करते हैं कि हाँ जी बंदे का फेस क्या है, साउथ डायरेक्शन के अंदर है, साउथ के अंदर है, ठीक है, तो उस केस के अंदर ध्यान रखो कि अगर वो कहता है राइट और लेफ्ट, तो उस केस में जो राइट है वो लेफ्ट बन जाएगा, जो लेफ्ट है वो राइट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपके पास में ये हो गया आपका लेफ्ट और ये हो गया आपका राइट। अगर वो कहता है कि लेफ्ट डायरेक्शन के अंदर मूव करना है तो किधर जाओगे, इधर जाओगे, ठीक है। अगर वो कहता है कि राइट डायरेक्शन के अंदर मूव करना है तो किधर जाओगे, इधर जाओगे। पॉइंट क्लियर है? North facing and south facing है तो ध्यान रखना है कि हम कौन सी डायरेक्शन के अंदर फेस है जो भी पर्सन मूव कर रहा है। ये पॉइंट क्लियर है। अब हमारे पास बात आती है दूसरी, east facing and west facing की। East facing and west, west facing. अब यहाँ पे देखो, अगर हमारे पास में जो पर्सन है वो है west facing, west facing that means कि जो अपने पास में बंदा है वो इधर जा रहा है, वेस्ट फेसिंग है सॉरी, तो ये बेटा इधर जा रहा है, इधर जा रहा है। जब वो इधर जा रहा है और उसके बाद में कहता है क्या कि लेफ्ट में मूव करना है या फिर राइट में मूव करना है। अगर मैं इधर जा रही हूँ तो मेरा राइट किधर होगा, इधर होगा। जैसे ही वो कहता है कि राइट डायरेक्शन के अंदर मूव करना है तो हम कहाँ जाएंगे, अप जाएंगे। अगर वो कहता है कि लेफ्ट डायरेक्शन के अंदर मूव करना है तो हम कहाँ जाएंगे, डाउन जाएंगे। पॉइंट क्लियर है। बट अगर कहता है ईस्ट फेसिंग है, ईस्ट फेसिंग है, that means कि पर्सन किधर जा रहा है, इधर जा रहा है, ठीक है। अब इधर जब जा रहा है और वो क्या कह रहा है, हाँ जी, जब वो इधर जा रहा है और क्या कह रहा है कि भाई राइट में मुड़ना है, तो जब राइट में मुड़ना है तो अब हमें टॉप की साइड नहीं जाना, बॉटम की साइड जाना है, मतलब नीचे जाना है, ठीक है। अगर वो कहता है क्या कि हाँ जी लेफ्ट में मूव करना है, तो लेफ्ट के लिए क्या करेंगे हम, ऊपर जाएंगे। ये पॉइंट ध्यान रहेगा। सिर्फ चार पॉइंट्स है। एक तो डायरेक्शन, डायरेक्शन का सभी को पता होता है, डायरेक्शन का सभी को पता है, कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है, ठीक है। उसके बाद में जहाँ पे हम गलती करते, गलती यही करते हैं कि जब लेफ्ट, जब भी आपके पास क्वेश्चन आता है तो उसमें ध्यान रखना है कि लेफ्ट में जा रहा है, राइट में जा रहा है, तो उस टाइम पे फेस किधर है। जब फेस है जिस साइड डायरेक्शन के अंदर, उसी से हम डिसाइड करेंगे कि लेफ्ट के लिए किधर मुड़ना है, राइट के लिए किधर मुड़ना है। ओके, तो अभी क्वेश्चन की तरफ मूव करें, चलो ठीक है। <coughs> एक्सक्यूज मी, हाँ जी देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे, फर्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पे है। समझ आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर देंगे, शेयर जरूर करेंगे अपने फ्रेंड्स के साथ में। हाँ जी, अपने फ्रेंड्स के साथ में सभी ने शेयर करना है। ओके, तो देखो क्या है, a person start from a point in east direction. कौन सी डायरेक्शन है उसकी, ईस्ट डायरेक्शन में। That means कि एक पर्सन किधर जा रहा है, ईस्ट डायरेक्शन के अंदर जा रहा है, यही कहा ना उसने। A person start from a point in east direction, ये उसका स्टार्टिंग पॉइंट है और यहाँ से वो ईस्ट डायरेक्शन के अंदर जा रहा है, ठीक है। अब कह रहा है कि ही वॉक्स टेन मीटर, कितना चला वो, दस मीटर चल दिया। हाँ, अब एक और बात भी ध्यान रखनी, ये भी ध्यान रखना है कि जैसे यहाँ पे आपके पास डिस्टेंस गिवन होता है तो कम ज़्यादा का ध्यान रखना, अगर कम है तो एग्जैक्टली तो हम नाप नहीं सकते इसको, ठीक है, हमारे पास हम स्केलिंग नहीं कर सकते, बट ये है कि हाँ जी आ, थोड़ा सा आइडिया से हमने क्या करना है कि अगर ज़्यादा है तो उसके लिए हम थोड़ी सी लाइन को बिग कर देंगे, अगर स्मॉल है डिस्टेंस कंपैरेटिवली तो उसको छोटा लेके चलेंगे। ओके, तो अब यहीं पे क्या कह रहा है, he walks ten metre And takes a right turn. अब जब वो इधर इस डायरेक्शन में जा रहा है और उसके बाद में क्या कह रहा है वो, हाँ जी मैं इस डायरेक्शन में जा रही हूँ और कौन सा टर्न लेना है, राइट टर्न लेना है, राइट टर्न लेना है, मैथ मीन्स के नीचे एक साइड मुड़ गया, ठीक है। Now he walks 5 metre, 5 metre idea से हमने ले लिया कि हाँ जी अंदाजे से कि 5 इतना हो गया, ठीक है। And again takes right turn. अब वो साउथ फेसिंग है, साउथ फेसिंग है और क्या कह रहा है, राइट टर्न लेना है, क्या कह रहा है, and then take again right turn. South facing है, नीचे की साइड जा रहा है, राइट टर्न लेना है, तो राइट टर्न के लिए क्या करोगे, इधर जाएँगे और कितना चल रहा है वो 3 किलोमीटर, 3 मीटर चल रहा है, ये 5 है और फिर 3 है, डन। उसके बाद and takes a left turn. अब जब इधर हम जा रहे हैं लेफ्ट टर्न लेंगे, दैट मीन्स कि नीचे की साइड आएगा। वॉक्स 6 मीटर, 6 मीटर चला, ऑलमोस्ट इतना हो गया 6 metre. And then takes right turn, और यहाँ से उसने राइट टर्न लिया, दैट मीन्स कि इधर चल दिया right turn. He finally stop after walking 8 metre, 8 metre चलने के बाद में वो रुक गया, 8 मीटर चलने के बाद में वो वहाँ से रुक गया। दैट मीन्स कि ये देखो 3 तक तो यही था, 8 दैट मीन्स कि थोड़ा सा इधर जाएगा, ये 8 हो गया, ठीक है। आप इसको थोड़ा सा इधर ले सकते हो, ये ले, हम कह सकते हैं कि 8 कितना जाएगा ये बेटा आपके पास में, आ, this will be near by this, ठीक है। अब क्या कह रहा है, in which direction is the starting point, जो ये स्टार्टिंग पॉइंट है with respect to ending point, ending point से स्टार्टिंग पॉइंट कौन से डायरेक्शन में। अब डायरेक्शन देखो कौन सी डायरेक्शन में, ये ऐसे जाएगा, टेढ़ी लाइन जा रही है, देखो थोड़ी सी टेढ़ी लाइन जा रही है, क्यों, क्योंकि यहाँ पे ये 3 तो ये हो गया, ठीक है, 3, दैट मीन्स कि अगर हम पूरा देखें तो यहाँ से लेके यहाँ तक का 11 का डिस्टेंस हो गया, 11 का, दैट मीन्स कि इधर वाला पॉइंट थोड़ा सा इधर है और ये स्टार्टिंग पॉइंट थोड़ा सा किधर चला गया, ईस्ट के अंदर चला गया। और क्वेश्चन क्या है कि starting point, in which direction is starting point, ये पॉइंट कौन सी डायरेक्शन। अब इसके कंपैरिजन में देखो तो ये किधर है, ऊपर की साइड है, दैट मीन्स कि नॉर्थ हो गया। इसके कंपैरिजन में अगर हम ईस्ट वेस्ट चेक करें तो इधर है ईस्ट की तरफ, तो क्या हो गया, नॉर्थ ईस्ट हो गया। दैट मीन्स कि कौन सी डायरेक्शन होगी उसकी, नॉर्थ ईस्ट हो। हाँ जी बताओ, समझ आया सभी को, क्लियर है बिल्कुल, कोई डाउट इसमें? नेक्स्ट देखते हैं। हाँ जी अगर क्लियर है तो नेक्स्ट करें फिर। हाँ जी नेक्स्ट देखिए क्या, नेक्स्ट का बटन क्यों नहीं वर्क कर रहा। हाँ जी नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, a person start from point T in east direction. East direction means what, इधर जा रहा है। कहाँ से स्टार्ट किया उसने, टी पॉइंट से स्टार्ट किया, यही है।
Walks six metre, six metre उसने वॉक किया, ठीक है, इसको हमने ले लिया six metre and turns right. अब जब वो इधर इस डायरेक्शन में जा रहा है तो राइट टर्न किधर होगा? अभी लास्ट क्वेश्चन में भी हमने किया था, जब जा रहा है कौन सा ईस्ट डायरेक्शन के अंदर, तो राइट टर्न कहाँ जाएगा, नीचे की तरफ या ऊपर की तरफ, डाउन या अप? डाउन। ओके, तो कितना आ गया down. Walks six metre and turn right, next walk four metre, फिर उसने फोर मीटर चला एंड then turns left. अब वो जा रहा है लेफ्ट के अंदर, अब लेफ्ट किधर जाएगा, साउथ फेसिंग है, साउथ फेसिंग है, लेफ्ट टर्न करना है तो लेफ्ट टर्न किधर होगा, हाँ जी लेफ्ट टर्न किधर होगा, इधर होगा। डन, यही है। Next walk three metre, three metre चला वो, ये ले लेते near by three, okay, and turns right. अब इधर जा रहा है वो, फिर राइट टर्न लिया उसने, नीचे की साइड आ गया, and then cycles for eight, eight चला वो, यहाँ तक आ गया। डन। अब क्या कह रहा है, एंड स्टॉप्स, और यहाँ पे वो स्टॉप हो गया। ओके, ये उसका एंडिंग पॉइंट आ गया। Find the distance from T, कहता है कि टी से उसका डिस्टेंस बताओ। जब भी इस तरह से अपने डिस्टेंस वाले क्वेश्चन आते हैं तो ध्यान क्या रखना है कि हमेशा एक राइट एंगल ट्रायंगल बनाने की कोशिश करनी है हमने। तो यहाँ से देखो कैसे बनेगा, इस पॉइंट को इस पॉइंट के साथ डायरेक्टली हमने मिला दिया, मिला दिया। अब हमारा राइट एंगल ट्रायंगल तो बन नहीं रहा, तो इसको बना दो, कोई बात नहीं, जो भी हमारे पास में कमी आ रही है उसको पूरी कर देते हैं। ये देखो राइट एंगल ट्रायंगल बन गया आपका, राइट एंगल ट्रायंगल बन गया। अब इस राइट एंगल ट्रायंगल की जो दो डायरेक्शन है जो कि 90 डिग्री के ऊपर है, तो उनका हमने डिस्टेंस फाइंड आउट करना। तो ये देखो ये था 6, 6 और इधर से अगर मैं देखूँ तो ये 3, तो कितना बन गया टोटल 9 हो गया। और अगर हम ऐसे देखें तो ये था हमारे पास में 8, देखो ना लास्ट में 8 चला वो, 8 ये और 4 ये, that means कि टोटल कितना हो गया हमारे पास 12। अब लगाएँगे पाइथागोरस थ्योरम। जब भी ये हमारा जो डायगोनल डिस्टेंस हमने फाइंड आउट करना होता है तो उस केस के अंदर इसकी वैल्यू क्या होती है, ये जो वैल्यू है वो क्या होती है डायगोनल की हमारे पास में, ये हो जाएगा आपके पास में square of one side plus square of the second side, और दोनों का क्या कर दो, स्क्वायर रूट कर दो। क्या कर देंगे, स्क्वायर रूट कर देंगे। ये कितना आ गया 81, ठीक है। और यहाँ से अपने पास में आ, ये आ गया बेटा अपने पास में 81, और ये हो गया हमारे पास बारह बारह एक सौ चौतालीस, दोनों को ऐड किया, ये आ गया हमारे पास 225। अब 225 का अगर हम स्क्वायर रूट करते हैं तो वैल्यू कितनी आती है 15, दैट मीन्स कि आंसर कितना आ जाएगा आपके पास 15।
बिल्कुल क्लियर है, क्योंकि डिस्टेंस वाले क्वेश्चंस आ जाते हैं, तो ध्यान रखना है कि जब भी इस तरह से डिस्टेंस फाइंड आउट करना है तो 90 डिग्री का एंगल हमने बना लेना। मीन्स आप ये कह सकते हो कि राइट एंगल ट्राइंगल बनाना, हमने राइट एंगल ट्राइंगल बनाना है और उसके अंदर से जिसके ऊपर राइट एंगल ट्राइंगल बन रहा है दोनों साइड्स का स्क्वायर करो, ठीक है, ऐड कर दो और उसका स्क्वायर रूट निकाल दो। स्क्वायर, इसको पाइथागोरस थ्योरम बोलते हैं बेटा, क्या बोलते हैं? पाइथागोरस थ्योरम बोलते हैं। ओके, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, a person start from a point in east direction, he walk six six kilometre, ठीक है, and then turns to his left, left के अंदर टर्न किया, अब यहाँ से लेफ्ट दैट मीन्स के ऊपर की साइड गया, ये सिक्स लगा लिया, कितना चला four, and then turn to his left. अब जब हम नॉर्थ फेसिंग है और लेफ्ट में जाना है, दैट मीन्स कि जो एक्चुअल में लेफ्ट है वही लेफ्ट रहेगा, and then turn left again and walk two kilometre, that means कि इधर से टू किलोमीटर चल दिया, and then turns toward south direction, south direction के अंदर चल दिया, and stops after walking eight kilometre, और यहाँ से एट किलोमीटर चल के वो रुक गया, एट किलोमीटर चल के रुक गया। दैट मीन्स कि ये स्टार्टिंग पॉइंट था हमारा और ये हमारे पास में एंडिंग पॉइंट आ गया। Now question is what, distance from the starting point, distance find out करना। अब देखो मैंने क्या बताया था अभी आपको कि राइट एंगल ट्रायंगल बना लिया करो। अब स्टार्टिंग पॉइंट ये है, एंडिंग पॉइंट ये है, दोनों को मैच कर देंगे, ये बन गया। अब ये तो हमारा ऑलरेडी राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है, राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है, तो अब हमें डिस्टेंस भी पता होना चाहिए। अब यहाँ से लेके यहाँ तक का जो डिस्टेंस है, जहाँ तक राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है वो देखना है। अब ये पूरा कितना था, छः, पूरा कितना था छः, और ये कितना है दो। इस छः में से दो को माइनस किया तो ये वैल्यू कितनी बच गई मेरे पास, फोर। इस पॉइंट्स का ध्यान रखना आपने, ठीक है। इसी तरह से ये पूरा कितना है, ये पूरा कितना है एट है, यहाँ पे लिखा है हमने, यहाँ से वो चला कितना एट, और ये कितना है आधा, ये कितना है यहाँ तक का फोर, दैट मीन्स कि ये कितना है फोर। क्लियर। ये हमें डिस्टेंस फाइंड आउट करना है, तो डिस्टेंस कितना आ गया, इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर, फोर स्क्वायर प्लस फोर स्क्वायर का स्क्वायर रूट, दैट मीन्स कितना हो गया sixteen plus sixteen, that means thirty two. Okay, और you can say sixteen into two. क्यों कह रही हूँ, क्योंकि हमें पता है कि सिक्सटीन का स्क्वायर रूट कितना होता है फोर, तो फोर हमारा बाहर आ गया, अंदर क्या रह गया स्क्वायर रूट टू, तो आंसर क्या आ जाएगा four root two, four square root two will be the correct answer. Clear, कोई इसके अंदर डाउट? बस इस तरह से प्रैक्टिस करनी है आप लोगों ने, ठीक है। तो आप लोगों के जो ये कंसेप्ट है ना, हाँ जी, लेफ्ट में किधर है, राइट में किधर जाना है, कितना डिस्टेंस बन रहा है, वो सारे क्लियर हो जाएंगे। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है the Subarnarekha, Subarnarekha river flows from west to east. हाँ जी, एक रिवर है, कह रहे कि वो कैसे फ्लो कर रही है, वेस्ट से ईस्ट की तरफ फ्लो कर रही है, ऐसे फ्लो कर रही है इस डायरेक्शन के अंदर, इस डायरेक्शन के अंदर फ्लो कर रही है, ठीक है। And on the way Turns left and goes quarter circle around Shiv temple. अब यहाँ पे देखो कंफ्यूज करने के लिए वर्डिंग्स के अंदर लगा दिया, जैसे यहाँ पे इसने शिव टेम्पल बोल दिया, रिवर बोल दिया, कंफ्यूज नहीं होना। क्या कह रहा है, सिंपल है, कह रहा है कि यहाँ ऐसे जा रही थी रिवर, सीधी सीधी बह रही थी। अब बीच में क्या हुआ कि वो लेफ्ट टर्न कर गई। अब मुझे पता है कि हाँ जी, जब रिवर कहाँ से वेस्ट से ईस्ट की तरफ जा रही है, that means कि ईस्ट फेसिंग हो गया, और ईस्ट फेसिंग से लेफ्ट के अंदर जब जाना है that means कि मुझे अप जाना है, तो यहाँ से वो ऐसे चलेगी। रिवर कैसे जा रही है हमारे, ऐसे जा रही है, ठीक है। अब उसके बाद में उसने क्या कहा है कि एंड टर्न लेफ्ट, इधर मुड़ गई, इधर मुड़ने के बाद में उसने क्या कहा है, and goes in quarter circle. अब ऐसे सीधी नहीं गई वो, कैसे गई है, क्वार्टर सर्कल के अंदर गई है, ऐसे जाके सर्कल, क्वार्टर मीन सर्कल पूरा का पूरा इतना हो गया, क्वार्टर मतलब कितना हो गया उसका चौथाई हिस्सा, one fourth, quarter means one fourth, means कि अगर वो इधर जैसे जा रही है तो कैसे हो जाएगी, ये वाला हिस्सा बन गया, that means कि मेरी ऐसे करके यहाँ तक पहुंच गई नदी, यहाँ तक है, ठीक है। अब उसके बाद में उसने क्या कहा, around a Shiv temple, that means what कि यहाँ पे शिव टेम्पल है, and then turns left in right angle, और उसके बाद में लेफ्ट डायरेक्शन के अंदर राइट एंगल में चलेगी। अब जैसे ऐसे गई तो लेफ्ट डायरेक्शन कहाँ हो गई, ईस्ट फेसिंग है, लेफ्ट डायरेक्शन मतलब हो गया अप, तो कैसे चलेगी, राइट डायरेक्शन ऐसे चलेगी। Done, is this point clear? Now what does it is questioning, in which direction is the river finally flowing? Finally किस डायरेक्शन में फ्लो कर रही है? देखो इस डायरेक्शन में फ्लो कर रही है, और ये क्या है, नॉर्थ है, that means कि नॉर्थ के अंदर फ्लो कर रही है। किधर फ्लो कर रही है, नॉर्थ के अंदर फ्लो कर रही है। क्लियर? नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या है, a person starts from a point A, एक पर्सन है वो कहाँ से स्टार्ट कर रहा है, ए पॉइंट से स्टार्ट कर रहा है, ये ए पॉइंट ले लिया हमने, ठीक है। Starts from walk 10 metre south, south मतलब ये स्टार्टिंग पॉइंट है बेटा, और यहाँ से वो साउथ के अंदर मूव कर रहा है 10 मीटर, 10 मीटर वो साउथ में चला गया, ठीक है। अब उसके बाद में क्या करना, now he takes a left turn, जब साउथ फेसिंग है तो लेफ्ट टर्न मीन्स इस डायरेक्शन में जाएगा, and walks 8 metre, 8 metre चले, बिफोर टर्निंग लेफ्ट अगेन, और फिर से क्या करना उसने, लेफ्ट टर्न लेना। जब हम इस डायरेक्शन के अंदर जा रहे हैं, इस डायरेक्शन में, that means कि लेफ्ट टर्न मीन्स अप जाएगा, हाँ जी किधर चलेगी अप, यही कह रहा है ना, before 8 metre before taking left turn. Next he walk 16 metre, 16 metre, अब 16 देखते हैं, यहाँ से हम चलेंगे सीधा 16 मीटर, ये ले लेते हैं हम, पूरा 16 हो गया, that means कि ये पूरा 16 है, यहाँ तक बेटा 10 है, ध्यान रखना, और ये हो गया हमारे पास में 6, और ये हो गया हमारे पास 10। Point is clear, means what, ये इसका ध्यान रखना है, ये इतना टेन है, ठीक है, और ये जो बाकी का पार्ट बचा है ये वाला, ये कितना है, सिक्स है, टोटल सिक्सटीन हो गया। अब आगे देखो क्या कह रहा है, आगे हमारे पास क्वेश्चन में next he walk sixteen metre and takes right turn. अब यहाँ से उसने क्या किया है, राइट टर्न है, north facing right turn, that means कि किधर आया, इधर आ गया। एंड ही वॉक्स फोर मीटर, यहाँ से फोर मीटर चला एंड टेक्स राइट टर्न। अब यहाँ से अगेन राइट टर्न लिया है उसने, right turn and stops after walking ten, ten के बाद उसने स्टॉप कर दिया। यहाँ तक चल के टेन नीचे की साइड आया, टेन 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 सिक्स ही हो गया, सिक्स दैट मीन्स कि फोर और चला, टेन यहाँ तक पहुंच गया वो। ओके ठीक है, तो उसके बाद में देखिए, उसके बाद देखो कि यहाँ तक आ गया, यहाँ तक आने के बाद में अब उसने क्या कहा, he walks four metre and takes right turn again. अब यहाँ पे राइट टर्न के बाद में क्या कहा उसने, देखो सिक्सटीन मीटर चला, देन चार मीटर चला, उसके बाद में राइट टर्न ले लिया और दस मीटर के बाद में यहाँ पे स्टॉप कर गया, ये उसका एंडिंग पॉइंट आ गया। अब क्वेश्चन यहाँ पे क्या है कि find the distance from A, A से पॉइंट से डिस्टेंस, ए क्या था हमारा स्टार्टिंग पॉइंट था, इस स्टार्टिंग पॉइंट से उसका डिस्टेंस हमने बताना है। अब मैंने क्या बताया, जब भी डिस्टेंस फाइंड आउट करना है तो दोनों को डायरेक्टली मैच कर दो और राइट एंगल ट्रायंगल बना लो। अब यहाँ से हम बनाते हैं राइट एंगल ट्रायंगल। देखो पहले इन दोनों को मैच कर देंगे, कर दिया, दिखाई दे रहा है, आ, कलर चेंज कर देते हैं एक मिनट, हम्म, ये ले लेते हैं, ये दिखाई देगा, थोड़ा डिफरेंट कलर ले लेते हैं। ये देखो अब दिखाई दे रहा है, ये तो ब्लू में ही मैच हो गया, रेड रेड ले, रेड ले लेते हैं, यस ये ले लेते हैं, ये आ गया बेटा, ठीक है। ये डिस्टेंस हमने फाइंड आउट करना। अब मैंने क्या कहा, राइट एंगल ट्रायंगल बनाना है। राइट एंगल ट्रायंगल कैसे बनेगा, अब इसको ऐसे सीधा ले आएंगे, राइट एंगल ट्रायंगल बन गया, मीन्स कि इस ट्रायंगल के अकॉर्डिंग अब हमने फाइंड आउट करना है। अब ये डिस्टेंस आपको पता होना चाहिए कि कितना है। अब अगर मैं देखूं यहाँ तक, तो ये जो था ये पूरा दस था, यहाँ तक देखो ना, ये पूरा दस था, ये वाला पूरा दस है, ठीक है, ये भी दस है। ये अगर मैंने यहाँ तक देखा दस, ये लेके यहाँ से लेके यहाँ तक दस, दैट मीन्स कि जो ये वाली जो है पॉइंट मीन्स यहाँ से यहाँ तक ये कितना है, फोर है। अगर ये फोर है दैट मीन्स कि ये भी फोर है, ये फोर है दैट मीन्स कि ये भी फोर है। अब हम बात करें अगर इधर की, तो इधर से देखो आठ तो ये था, यहाँ से लेके ये तो कितना है एट, ठीक है। ये बस हमने यहाँ से देखा, ये यहाँ से यहाँ तक कितना था फोर, एट एंड फोर कितना हो गया टोटल ट्वेल्व, फोर ये है बेटा, ट्वेल्व ये है, क्लियर। अब हमने क्या करना है, पाइथागोरस लगा देनी है, तो डिस्टेंस कितना आ जाएगा, फोर स्क्वायर प्लस ट्वेल्व स्क्वायर का स्क्वायर रूट।
कितना आ गया हमारे पास में? 160 आ गया। 160 दैट मीन्स कि हम क्या कह सकते हैं, 16 इंटू 10, 16 का स्क्वायर रूट 4, दैट मीन्स कि 4 root 10 will be the correct answer. Okay, 4 root 10 will be the correct answer. Clear है बिल्कुल? चलो फिर नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। हाँ जी, नेक्स्ट देखो क्या है। A person starts from a point and go 6 kilometre in north direction, now he takes a right turn and move 7 kilometre. सीधा जैसे जैसे अपने पास में क्वेश्चन को रीड करते हो वैसे वैसे उसको ड्रॉ करते हुए चलो। A person start from a point and यहाँ से कहाँ गया, नॉर्थ डायरेक्शन के अंदर 6 किलोमीटर, ठीक है, ये स्टार्टिंग पॉइंट है north. Now he takes a right turn, जब नॉर्थ फेसिंग है तो राइट टर्न किधर होगा, राइट टर्न राइट की साइड ही होगा, एंड मूव 7 किलोमीटर, और यहाँ से 7 किलोमीटर मूव किया। Next he take left turn, जब इधर जा रहा है तो लेफ्ट टर्न दैट मीन्स कि अप गया वो, एंड मूव 10 किलोमीटर, और यहाँ से वो 10 किलोमीटर चला गया, मान लो यहाँ पे पहुंच गया। Next he turn right turn, अब यहाँ पे जब इधर है तो राइट टर्न दैट मीन्स कि इधर जाएगा, एंड मूव 5 किलोमीटर, और ये 5 किलोमीटर चला है, इसको थोड़ा सा कम ले लेते हैं, this is 5 kilometre. Okay, finally he turns right, अब यहाँ से राइट टर्न लिया, राइट मतलब ईस्ट से जब राइट टर्न ले रहा है दैट मीन्स कि नीचे की साइड आएगा, and moves 12 kilometre to reach the destination, और यहाँ से 12, अब ये कितना था हमारे पास में, 10 था, 12 दैट मीन्स कि 10 का 10 तो ये पूरा क्रॉस हो गया, और इससे थोड़ा सा नीचे यहाँ पे आ गया, ठीक है, यहाँ पे आ गया, दैट मीन्स कि ये देखो यहाँ तक है 10 और ये हो गया 2। Clear? Reach the destination, find the distance from the starting point. तो कह रहा है कि स्टार्टिंग पॉइंट से उसका डिस्टेंस बताओ। Starting point means what, this point, और इन दोनों का हमने डिस्टेंस फाइंड आउट करना है। क्या करना है, सीधा राइट एंगल ट्राइंगल बनाओ, इस पॉइंट को इधर मैच कर दो, कर दिया। अब हमने देखा कि ये वाला जो डिस्टेंस है इस पे मत जाओ कि हाँ जी मैडम का थोड़ा बड़ा बन गया, ठीक है। देखो यहाँ पे ये 2 था, ये टोटल कितना था 6, दैट मीन्स कि ये कितना आ गया हमारे पास 4। इसी तरह से अगर हम यहाँ से देखें ये कितना है 7, ठीक है, ये कितना है 5, दैट मीन्स कि टोटल कितना हो गया 12। ये हमने फाइंड आउट करना है, तो डिस्टेंस कितना हो गया 4 square plus 12 square. Same term आ रही है लास्ट क्वेश्चन वाले, कितना हो जाएगा आपके पास 160 का स्क्वायर रूट, दैट मीन्स कि 4 root 10। So answer will be 4 root 10। हाँ जी, समझ आ रहा है तो लाइक और शेयर जरूर कर देंगे अपने फ्रेंड्स के साथ में। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हाँ जी, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। This is a free course, कोई चार्जेस नहीं है। हाँ जी, एग्जाम स्पेसिफिक कोर्स है कि हाँ जी इसके अंदर हम आपको कॉन्सेप्ट्स भी क्लियर करवा रहे हैं, साथ साथ में इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी आप लोगों के साथ में डिस्कस कर रहे हैं, तो इसको सभी ने ज्वाइन करना है। ओके, नेक्स्ट देखो क्वेश्चन क्या है। Mani and Vijay are two brothers, Mani and Vijay are two brothers and facing to each other. दो भाई हैं, एक इधर मुंह करके बैठ खड़ा है और एक इधर।
ना। अब बात आती है कि हाँ जी मैडम इधर और इधर भी तो हो सकता है, कोई बात नहीं, देखो आगे क्वेश्चन को पढ़ो क्या कह रहा है। Shadow of Mani falls on the left side of Vinay. Mani की जो शेडो है वो लेफ्ट साइड में कर रही है विनय के। पहले शेडो का कंसेप्ट समझो। <clears throat> शेडो का कंसेप्ट क्या कहता है कि मॉर्निंग के अंदर, अगर मॉर्निंग की हम बात करें तो मॉर्निंग के अंदर शेडो किधर जाती है? Sun rises in the east, morning में सन होता है ईस्ट में, तो शेडो कहाँ जाएगी? वेस्ट में, ठीक है। चाहे पर्सन यहाँ पे है चाहे पर्सन यहाँ पे है, फेस उसका कोई भी डायरेक्शन में हो, बट शेडो कहाँ जाएगी? वेस्ट डायरेक्शन के अंदर, ठीक है। इसी तरह से अगर हम इवनिंग की बात करें तो इवनिंग के अंदर शेडो किधर जाएगी? ईस्ट के अंदर। ओके, बस ये पॉइंट ध्यान रखना है। तो अब यहाँ पे देखो क्या कह रहा है, Mani and Vinay are two brothers facing to each other. Shadow of Mani falls on the left side of Vinay. Left side में है, on which direction Mani is facing. अब इस क्वेश्चन में ये नहीं बताया कि मॉर्निंग है या इवनिंग है। अब जब ना मॉर्निंग पता है ना इवनिंग पता है, that means we can't determine. So answer क्या आ जाएगा? Can't be determine. Okay, अब एक इसी तरह का एक और क्वेश्चन करते हैं, एक क्वेश्चन और करते हैं। क्या कह रहे हैं, one morning Manish and Anu were talking to each other face to face at the crossing in Anu shadow. जब भी शेडो की बात आ रही है तो उस केस के अंदर हमने डायरेक्शन क्या लेनी है, नॉर्थ साउथ ही लोगे आप, ठीक है। फेसिंग टू ईच अदर मतलब एक का फेस इधर है एक का फेस इधर है, ठीक है। अब यहाँ पे उसने क्या कहा, in the morning, morning means इधर आएगा सन और इधर आएगी शेडो, डन। अब उसने क्या कहा, if Anuj shadow is exactly to the left of Manish. अब ये कह रहा है कि ये वाला हिस्सा क्या है, लेफ्ट है किसका, मनीष का। अब ये लेफ्ट है मनीष का, जिसका फेस नॉर्थ की तरफ होगा उसी का लेफ्ट होगा। That means कि ये इसका लेफ्ट है, इसका लेफ्ट है, that means कि ये कौन है, मनीष है, मनीष का लेफ्ट है, ठीक है। अब ये जो है ये कौन है, अनु है। अब क्वेश्चन क्या है, which direction was Manish facing, तो मनीष का फेस किधर है, नॉर्थ डायरेक्शन के अंदर। आंसर क्या आ गया आपके पास, नॉर्थ आ गया। हाँ जी बताओ इसमें कोई डाउट? तो शेडो वाले क्वेश्चंस भी कर लोगे, डायरेक्शन वाले भी कर लोगे। ओके नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, Kavya runs 8 kilometre to south. Kavya runs 8 kilometre to south, यहाँ से स्टार्ट कर लेते हैं, साउथ के अंदर रन कर गई 8 किलोमीटर, ठीक है। अब उसके बाद कह रहा है then she turns to the left. देखो साउथ फेसिंग है बेटा, साउथ से जब टर्न कर रही है तो उस केस में ध्यान रखना है हमने क्या, कि लेफ्ट किधर जाएगा, राइट की side. She turns to the left 15 kilometre, ये आ गया 15 किलोमीटर, ठीक है। And then she turn to her right, और उसके बाद में कहाँ पे मूव कर रही है, राइट डायरेक्शन के अंदर मूव कर रही है। तो राइट डायरेक्शन इधर जा रहे हैं, राइट that means की नीचे की साइड जाएगी। अब यहाँ पे उसने क्या कहा है, right direction and 12 kilometre again, तो हम ये ले लेते हैं this is around 12 kilometre, okay. Again and then she turn to right, अब राइट के अंदर मूव करेगी। अब राइट क्या होएगा, साउथ फेसिंग है, राइट that means कि इधर लेफ्ट की साइड जाएगा, इधर मूव करेगी, okay. And then turn 15 kilometre, 15, अब हमें पता है यहाँ से लेके यहाँ तक का कितना है डिस्टेंस, 15 है, that means कि 15 15 15 पूरा यहाँ पे आ जाएगा, ओके। अब उसने कहा how far and in which direction she is from the starting point. अब यहाँ से स्टार्टिंग पॉइंट को मैंने क्या कहा, हर बार सीधा मैच कर दो, यहाँ से इस पॉइंट को हमने मैच कर दिया, कितना बन गया, 8 तो ये था और 12 ये है, कितना हो गया टोटल 20, कितना आ जाएगा 20। अब इसमें ये पूछा आपसे कि ये वाला पॉइंट की डायरेक्शन पूछी है आपसे, ये वाले डायरेक्शन की पूछी है, तो ये हमने ध्यान रखना है कि डायरेक्शन कौन से की फाइंड आउट करनी है। तो इसने कहा है कि how far and in which direction C is from the starting point, starting point से किस डायरेक्शन में, इसको हमने फाइंड आउट करना है कंपैरेटिवली किसके कंपैरिजन में, स्टार्टिंग पॉइंट में। तो ये किस में है, साउथ के अंदर है, तो क्या कहेंगे हम, 20 किलोमीटर साउथ। डन, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। क्लियर। चलो फिर और करते हैं क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या है, if A is south of B. अब यहाँ पे क्या होता है कि कई बार ना सिर्फ पॉइंट्स गिवन होते हैं, जब भी पॉइंट्स गिवन है तो सीधा 90 डिग्री मान के कंसीडर करके चलना आपने, ऐसा नहीं है कि हाँ जी लेफ्ट राइट में मूव करना है या कुछ, सीधा लाइन को लाइन से मैच करना है, ठीक है। कोई आपने डायगनली नहीं चलना, means east west north south की ही बात होगी, ठीक है। तो जो भी आपके पास में डायरेक्शन गिवन है उसी डायरेक्शन के अंदर सीधा उसको मैच कर देना है, ओके। देखो कैसे क्वेश्चन से अच्छे से क्लियरिटी आएगी। कहते हैं if A is in the south of B, पहले बी को ड्रॉ करो। अब बी ए कहाँ पे है, बी की साउथ में, सीधा साउथ में, सीधी डायरेक्शन के अंदर लेके जाना। मैंने अभी क्या कहा, सीधी डायरेक्शन साउथ के अंदर सीधी लाइन ड्रॉ करनी है, ओके। अब उसके बाद क्या है, C is east of B, B की ईस्ट में क्या है, सी है, ईस्ट मतलब इधर, ठीक है ना। तो C is in the east of B, that means कि ये सी हो गया बी से, this is B, okay. In which direction A with respect to C, A कौन सी डायरेक्शन में है, सी से, तो ए कौन सी डायरेक्शन में, साउथ में है, और इधर तो ईस्ट होता है, तो बेटा इधर क्या होता है, वेस्ट होता है, क्या हो गया, साउथ वेस्ट। बिल्कुल इजी था, हाँ जी, इजी क्वेश्चन था। समझ आया कि जब भी इस तरह से क्वेश्चन आते हैं तो सीधा पॉइंट को directly line to line match कर देंगे, जिस भी डायरेक्शन में क्या है उस डायरेक्शन में सीधी लाइन ड्रॉ कर देंगे। Okay, clear? Okay, so students, सभी जो ये कोर्स चल रहा है वो चल रहा है हमारा फ्री वार्म अप कोर्स चल रहा है। और ये वीडियो लेक्चर्स के अंदर आप जब जाओगे, डिस्क्रिप्शन में वीडियो लेक्चर्स का लिंक गिवन है, तो वहां से देखो ये जो कोर्स है, ये वाले कोर्स के अंडर हमारी क्लासेस चल रही है, तो इसको सभी ने ज्वाइन करना है। इसको ज्वाइन करने के लिए क्या करना है, जब आप कोर्स पे जाओगे वहां पे आपसे पूछेगा हंड्रेड परसेंट डिस्काउंट, आपने हंड्रेड परसेंट डिस्काउंट पे क्लिक कर देना। हंड्रेड परसेंट डिस्काउंट मतलब फ्री, तो ये आपको कोर्स अवेलेबल हो जाएगा। तो इसके अंदर थर्टी फाइव लेक्चर्स है अभी, जैसे जैसे अभी आगे लेक्चर्स चल रहे हैं तो इसमें लेक्चर्स ऐड होते चले जाएंगे। तो इसके अंदर काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हमने डिस्कस करवाए, तो आपने इसको ज्वाइन करना है सभी ने। ज्वाइन करने का दूसरा फायदा क्या रहना कि सभी के सभी लेक्चर जो आज तक हो चुके हैं यूट्यूब पे, आप कहाँ पे ढूंढोगे उनको, सभी के सभी आपको एक ही प्लेटफॉर्म के अंडर मिल जाएंगे, सेम प्लेटफॉर्म के लिए अंडर विद पीडीएफ, हर एक के साथ में पीडीएफ अटैच है, ठीक है। इसी तरह से ये भी एक फ्री कोर्स है हमारे पास में, जिसके अंदर सिक्स ईयर के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को डिस्कस किया गया, सिक्स ईयर्स के पिछले प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन सारे डिस्कस किए गए हैं, तो आप इसको भी ज्वाइन कर सकते हो, इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल। ओके, अब इसके अलावा अगर मान लो कोई बिल्कुल ही ऐसा स्टूडेंट है कि हाँ जी टेंथ के बाद तो हमने मैथ रीजनिंग करी ही नहीं है, सिर्फ हम तो आर्ट्स के जो सब्जेक्ट्स है वही कर रहे हैं और अब हमने आईएएस के लिए प्रिपेयर करना है, तो उसके लिए सी सेट बेटा मुश्किल है, तो वो स्टूडेंट क्या कर सकते हैं, कंप्लीट कोर्स अगर लेना चाहते हैं तो कंप्लीट कोर्स भी ले सकते हैं, कंप्लीट कोर्स अवेलेबल है, ठीक है। कोर्स को चेक करेंगे, डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है, चेक करेंगे। अगर कोई भी क्यूरी होती है तो वहाँ पे फ़ोन नंबर अवेलेबल है कोर्स पे, वहाँ से आप इंक्वायरी कर सकते हो। दूसरा, अगर आपको सिर्फ क्वांट में दिक्कत आ रही है आप क्वांट ले सकते हो, लॉजिकल रीजनिंग में दिक्कत आ रही है लॉजिकल रीजनिंग ले सकते हो, इंग्लिश में प्रॉब्लम है इंग्लिश ले सकते हो। ओके, इसके अलावा अगर आपको किसी भी पर्टिकुलर टॉपिक में इश्यू आ रहा है, in that case you can go for the micro courses. Micro courses में क्या है, देखिए math and mental ability syllabus में जो भी टॉपिक्स है सारे के सारे टॉपिक्स इसके अंडर अवेलेबल है। लॉजिकल रीजनिंग के सारे टॉपिक्स है, डिसीजन मेकिंग और इंग्लिश सारा का सारा अवेलेबल है, ठीक है। अब उसके अंदर से फर्दर आपको टॉपिक चेक करना है, हाँ जी व्यू माइक्रो कोर्स करोगे, व्यू माइक्रो कोर्स में जाके आपके पास में सारे टॉपिक आ जाएंगे, जो टॉपिक आपको चाहिए वो आप ले सकते हो। फॉर एग्जाम्पल आप कहते हो मुझे तो सिर्फ Direction Sense चाहिए, लॉजिकल रीजनिंग में जाओ Direction Sense ले लो, ठीक है। इसी तरह से अगर आप कहते हो कि नहीं मुझे तो नंबर सिस्टम चाहिए, क्वांट में जाओ नंबर सिस्टम ले लो, सिंपल है। ओके, फिर भी कोई इश्यू आता है कमेंट सेक्शन में आप कमेंट कर सकते हो, ठीक है, इंक्वायरी कर सकते हो, फोन नंबर अवेलेबल है, वहां से आप इंक्वायरी कर सकते हो। Okay, so students it was all for today, thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर। ओके।